सब्सक्राइब कीजिए Sky Startup चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट Business Ideas के लिए। दोस्तों, मैं शौर्य आपका Sky Startup में स्वागत करता हूं। दोस्तों, फसल का उत्पादन बढ़ाने के लिए दो तरह के खादों का इस्तेमाल किया जा रहा है। एक केमिकल खाद जैसे यूरिया, डीएपी आदि, जो हमारी ज़मीन में हानिकारक जीवाणुओं को मारकर हमारी फसल की पैदावार तो बढ़ा रहे हैं, परंतु मानव शरीर पर उसका हानिकारक प्रभाव हो सकता है। दूसरी ओर जैविक या Organic khad जो ज़मीन में उपस्थित लाभकारी जीवाणुओं को ताकत देता है, जिससे वह लाभकारी जीवाणु स्वयं ही हानिकारक जीवाणु को मार देते हैं और इसका ज़मीन या मानव शरीर पर कोई हानिकारक प्रभाव भी नहीं पड़ता। आइए आपसे मिलवाते हैं आज ऐसे किसान से जो स्वयं ही ऑर्गेनिक डिकम्पोजर का इस्तेमाल करके अपने फसल को हानिकारक केमिकल से बचा रहे हैं। ऑर्गेनिक डिकम्पोजर बनाते हैं और पेस्टिसाइड भी अपने आप ही बनाते हैं।
हाँ जी।
सर, इसे बनाने के लिए किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है?
इसमें वैसे तो काफ़ी पुराना हो चुका है, पाँच छः साल से चलन में है। वेस्ट डिकम्पोजर इसको बोलते हैं।
जी।
ये राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र गाजियाबाद से आता है। एक बीस रुपये की शीशी होती है।
जी।
उससे हम क्या करते हैं, पहले एक बीस लीटर की शीशी को हम दो सौ लीटर एक बड़े ड्रम में, जैसे ड्रम रखे हुए हैं, उसमें घोल लेते हैं और उसके अंदर दो किलो गुड़ डाल देते हैं।
जी। जी। जी।
वो दो किलो गुड़ डालने के बाद उसको हम जाड़ों में तो बीस इक्कीस दिन लगते हैं, लेकिन वो नॉर्मली गर्मियों में आठ दस दिन में तैयार हो जाता है। उसके बाद आप सीधे रूप में वे, वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग भी कर सकते हैं, अपनी फसलों पर छिड़काव भी कर सकते हैं, सिंचाई भी कर सकते हैं। लेकिन इसमें हम लोगों ने क्या किया कि इसके और गुण बढ़ाने के लिए इसके अंदर हमने, जैसे आप ये देख रहे हैं, ये पाँच सौ पाँच सौ लीटर के ड्रम रखे हुए हैं इस तरह के, तो इसके अंदर हम बीस लीटर या पच्चीस लीटर मदर कल्चर यानी कि वेस्ट डिकम्पोजर जो हमारा वेस्ट होता है उसको ले लेते हैं। दो किलो गुड़, दो किलो इसके अंदर बेसन और दो किलो खल जैसे मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं, वो इन सबको मिला के और इसके अंदर डाल देते हैं और इसमें पाँच सौ लीटर पानी भर देते हैं।
जी।
फिर वही प्रक्रिया के बीस से इक्कीस दिन के अंदर अंदर ये तैयार हो जाता है। हम एक पहला तैयार कर लेते हैं, एक नंबर, फिर दो नंबर, फिर तीन नंबर, जैसी जैसी ज़रूरत है आपको उसी हिसाब से इनको आपको बढ़ाना घटाना होता है। इसका जो मुख्य जो हमने इसका उपयोग करना शुरू करा, जैसे मैं अभी जैविक सब्जियां कर रहा हूँ, जैविक गन्ना भी कर रहा हूँ, तो हमने इसका जो उत्पादन है फसलों के अंदर वो बहुत ज़बरदस्त है और अलग है बिल्कुल। हाँ, थोड़ा सा समय लगता है, तीन चार दो तीन सिंचाइयों के बाद इसका शुरू में असर आता है, लेकिन उसके बाद जब आप तीन चार बार इस्तेमाल कर लेते हैं तो फिर वो रेगुलर में बन जाता है और किसी तरह की आपको केमिकल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इसका इस्तेमाल करते हुए।
जी।
और अगर आपको है तो अभी मार्केट में ऐसे प्रोडक्ट भी आ चुके हैं जो जैविक हैं, समुद्री से शैवाल से बने हुए हैं, आप साथ में उनका प्रयोग कर सकते हैं, माइक्रोन्यूट्रेंट हैं वो। उसके अलावा जो बेस है हमारा वो ये वेस्ट डिकम्पोजर ही है यहाँ, और इससे हम वेस्ट डिकम्पोजर से हम पेस्टिसाइड ही बनाते हैं।
जी।
जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें कि इसके अंदर ना ये देख रहे हैं आप इसमें पड़े हुए, ये सब, ये लहसुन है, प्याज है, अदरक है, है ना। इसके अंदर हम क्या करते हैं, थोड़ा फंगीसाइड के लिए साथ में हम मट्ठा भी डाल मट्ठा भी डालते हैं, जो घरों में मट्ठा पैदा होता है। और उसी के इसी के अंदर कॉपर भी पड़ा हुआ है अंदर, इसमें एक कॉपर के क्या आप लोटा डाल लीजिए या कोई चीज़ ऐसी, लोहे की कील वगैरह, ये इस तरह के अंदर इसमें पड़े हुए हैं। तो लगभग इसके अंदर हमारे बारह से चौदह पोषक तत्व, वो सॉरी ये ये जो है फंगीसाइड प्लस पेस्टिसाइड, बेस तो इसका पेस्टिसाइड ही है, लेकिन इसमें मट्ठा लगाने से क्या ना थोड़ा सा फंगीसाइड में भी ये कवर कर लेता है। अगर हल्की फंगीसाइड है तो आप एक ही साथ दोनों काम भी कर सकते हैं। वैसे कायदे में तो ये करा जाता है कि आप मट्ठे को आ, किसी एक घड़े में या प्लास्टिक के बर्तन में रखिएगा और उसमें रखने के बाद उसके अंदर एक कॉपर का कोई बर्तन घर में पुराना पड़ा हुआ हो, उसे बीस इक्कीस दिन के लिए उसे छोड़ दीजिए, उससे वो फंगीसाइड आपका तैयार हो जाता है। लेकिन एक तरीका मैंने ये भी अपनाया है कि हम वो फंगीसाइड को अलग अलग करते हैं, हमको तो कभी बार हमसे हो नहीं पाता, हम किसान लोग हैं।
जी।
तो आप जो ये आपने पेस्टिसाइड बनाया है जिसमें नीम की पत्तियां हैं, भांग है, धतूरा है, अदरक है, लहसुन है, प्याज है, तो उसको अच्छा इनमें जिसकी जो मात्राएं हैं अक्सर आप 200 ग्राम, ढाई ढाई सौ ग्राम, चार चार सौ ग्राम, पाँच पाँच सौ ग्राम ये ले सकते हैं।
जी।
इसमें ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत कम भर्ती भी हो जाता है, तो ऐसा कोई इसका रूल नहीं है कि आपको 200 ग्राम ही लेना है, आपकी अपनी ज़रूरत के अनुसार से। तो हम इसको 200 लीटर बना लेते हैं। इसका जो उपयोग करते हैं हम, ये 10 से 15% का उपयोग है इसका। आप 100 लीटर पानी लें तो उसमें 10 या 15 लीटर इसको मिला लें और आप उसमें स्प्रे करते हैं, तो यह आपका पेस्टिसाइड का। और जो सुंडिया इल्ली वगैरह होती है उसमें तो 100% का ज़बरदस्त वो है। थोड़ा सा क्या होता है कि जो कीट पतंगे उड़ने वाले हैं, फ्रूट फ्लाई है, वाइट मक्खी है, उनमें इनका असर थोड़ा कम होता है क्योंकि ये उड़ जाती हैं। लेकिन ये सुंडी वगैरह के लिए वगैरह के लिए बहुत ज़बरदस्त हंड्रेड परसेंट है। एक बार आप प्रयोग करते हैं तो फिर एक सीजन आपके यहाँ सुंडी के लिए आएंगी नहीं। इसी तरह से
सर जे, सर जैसे ही अभी आप 200 लीटर का बनाया हुआ है फंगिसाइड, ये कितने एकड़ ज़मीन में यूज हो सकते हैं?
ये लगभग आप ऐसे मान लीजिए जैसे हम दो सौ से ढाई सौ लीटर पानी का उपयोग करते हैं, तो दो सौ ढाई सौ लीटर का मतलब पंद्रह लीटर होगा तो डेढ़ सौ, तो आप इससे बड़े आराम से पैंतीस बीघे, पैंतीस मतलब पैंतीस बीघे मतलब ये हो गया छः से सात एकड़, पाँच एकड़, तो आप इससे आराम से निकाल सकते हैं इसमें से एक ही बार में।
सर इसकी क्या कोई तय समय सीमा भी होती है कि हमें इतने ही समय में यूज करना होता है?
नहीं नहीं नहीं, इसका ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये पुराना भी होता है तो उतना और अच्छा भी होता है, इसका ऐसा कुछ नहीं, समय सीमा नहीं है, क्योंकि इसलिए इसमें सबसे अच्छा waste decomposer में जो राष्ट्रीय जैविक वालों ने निकाला है, अनुसंधान केंद्र वालों ने, ये बहुत अच्छी चीज़ है।
जी।
और बस इसमें थोड़ी मेहनत है आपकी अपनी, एक्स्ट्रा आपको वर्क करना होता है कि रेगुलर इसमें काम करना होता है। और जैसे मैं बोल रहा था waste decomposer बस में ये बनाने के लिए, अगर आप इसमें 500 लीटर में दो को किलो गुड़ की जगह डेढ़ किलो भी डाल देते हैं, डेढ़ किलो आप मस्टर्ड ऑयल डाल, मस्टर्ड के केक डाल देते हैं, और या डेढ़ किलो आप बेसन डाल देते हैं, तब भी आपका काम चल जाता है। हार्ड फास्ट कुछ रूल नहीं है, लेकिन बस बेसिक चीज़ ये है कि आपको कम वेस्ट डिकम्पोजर का इस्तेमाल रेगुलर वे में करना होगा, स्प्रे में भी करना होगा और आपको ज़मीन में भी चलाना होगा। फिर आप देखेंगे आपके जो फ्रूट्स वगैरह आते हैं, फूल आते हैं, उनकी बहुत अलग एक मात्रा पैदा होती है। और इसका अगर ज़्यादा भी लग जाता है तो सबसे अच्छी बात है, नुकसान कोई नहीं होता। तो
सर जैसे आप मदर कल्चर में भी गुड़ डाल रहे हैं और यहाँ भी गुड़ डाल रहे हैं, तो गुड़ का क्या उपयोग है इसमें?
हाँ, वो क्या है कि ये गुड़ डालने का मतलब जल्दी मल्टीप्लाई होता है, गुड़ से बहुत जल्दी मल्टीप्लाई हो जाता है। कोई भी जैविक प्रक्रिया कराने के लिए, चाहे वो जैसे हमारा ट्राइकोडर्मा आता है, बेरवेशाना आता है और चीज़ आती है, अगर हम गुड़ लगा के उसे गोबर में लगाते हैं तो वो जल्दी मल्टीप्लाई होता है। उसके बेसिक जो है वो जल्दी, इसलिए इसको गुड़ लगाया जाता है। और बेसन वगैरह जो है उसके अंदर और ये जो खल लगाते हैं, इसके अंदर कुछ ऐसे पोषक तत्व हैं जो वो मल्टीप्लाई होने के बाद और तेज़ी से वर्क करते हैं, इसलिए इसके अंदर डालते हैं।
इसकी भी कोई तय सीमा में है या ये भी उस समय के साथ अच्छा होता जाता है?
नहीं, इसकी भी कोई तय सीमा नहीं, ये महीना, दो महीना, चार महीना, छः महीने पुराना भी है तो और भी अच्छा है। बस इसको आप चलाते ज़रूर रहेंगे, सुबह शाम चलाने की प्रक्रिया अनिवार्य है।
और सर बनने में कितना जी और सर बनने के में कितना समय लगता है इसे?
हाँ, बीस से इक्कीस दिन, जैसे गर्मियों का मौसम आप चल रहा है तो दस से बारह दिन में हो जाता है, जाड़ों में बीस से इक्कीस दिन बन जाता है।
जी
इस तरह से ये, ये करते रहते हैं। अलग अलग से अलग अलग जगह अलग अलग तरीके से हमने बना रखे हैं। खेत में देने के लिए आप एक किसी भी ड्रम में, जैसे ड्रम रखे हुए हैं, इसमें टोटी लगा देते हैं नीचे और उस पानी में चलाते रहते हैं। आप छिड़काव करिए जिस तरह से आप डालते हैं। अगर आपके पास कोई साधन नहीं है, आप पानी के भरे से चलाइए, किसी भी तरीके से आप खेत में पहुंचाना मकसद होता है आपका वहाँ पर।
सर जैसे आजकल किसान बहुत अपनी फसल में बहुत मात्रा में पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हैं, तो उनसे आप कुछ कहना चाहेंगे?
जो पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हैं, मैं तो अपने सभी भाइयों से कहता हूँ, क्योंकि मेरा बेसिक काम ट्रेंच करने का ही था और आज भी है। तो मैंने क्या किया कि एक बेसल डोज में बताता हूँ, गन्ने थोड़ा सा हट के आपने क्वेश्चन पूछा। हम लोग जैसे गन्ना बोते हैं, गन्ना बोने पे अगर आपने एक बार उस गन्ने में पेस्टिसाइड का या रासायनिक का उपयोग कर भी दिया, तो मेरा यह कहना है कि आप वहीं उसको छोड़ दें। उसके बाद जब सेकंड थर्ड फोर में आप उसको ड्रेसिंग करते हैं और कोई वर्क करते हैं, तो मेरा कहना है कि आप उसमें वेस्ट डिकम्पोजर का, वेस्ट डिकम्पोजर जो हमने जो बनाया, पेस्टिसाइड बनाया, इनका उपयोग करके जरूर देखें। अगर आप कामयाब नहीं है तो कभी भी लगा सकते हो, लेकिन कम से कम मेरे कहने से आप एक से दो तीन बार उसको यूज जरूर करें। फिर आप गन्ने का भी अलग रंग देखेंगे, उसका आप वेट अलग देखेंगे, उसका पत्ता अलग देखेंगे। सब्जियों में जब हम डालते हैं तो सब्जियों में एक नेचुरल कलर आता है, जैसे नेचुरल होता है मतलब कलर, जो भगवान द्वारा कलर बनाया जाता है उस कलर को मेंटेन करता है, फल फूलों को मेंटेन करता है।
जी
हाँ, ये सच है कि इसमें मेहनत है।
सर जैसे आप वेस्ट डिकम्पोजर बाहर से ला रहे हैं और ट्राइकोडर्मा बाहर से लाते हैं, तो ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल है या फिर कहीं स्पेसिफिक जगह से लाना होता है?
नहीं, सब जगह हमारे जो कृषि के वो खुले हुए हैं यहाँ ब्लॉक लेवल पे भी, तहसील लेवल पे भी, तो वहाँ से मिल जाता है। नहीं मिलता तो आप प्राइवेट दुकानों पे भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन waste decomposer आप जो मंगाएंगे वो राष्ट्रीय जैविक केंद्र से ही मंगाना होगा आपको। तो आपके पास बहुत साधन है मंगाने के, आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं, किसी भी बहुत सारी लाइन ऑन है, या जिस तरह से आप मंगाना चाहें वो मिल जाते हैं। बीस रुपये की शीशी आती है वो, और आप उस बीस रुपये की शीशी से आजीवन चला सकते हैं। एक मज़े की बात यह है।
सर आपने बता दिया वेस्ट डिकम्पोजर तो हर बार पानी के साथ देना है, हाँ। लेकिन जैसे आपने ऑर्गेनिक पेस्ट फंगिसाइड बनाया हुआ है, इसे कितने समय के अंतराल से देना होता है?
ये हफ्ते दस दिन के अनुसार एक हफ्ते में इसको ज़रूर उपयोग करें, क्योंकि ये एक हफ्ते से लगाने से इसमें फ़ायदा ये रहता है कि जो बीमारी आने वाली हैं ये उनको भी, उनके अंडे वगैरह को, उनकी उसको इलिया को, उनके सबको नष्ट करता है, है ना। और बीमारी पे आने के बाद अगर आप करते हैं तो थोड़ा सा समय लेगा, दो से तीन बार आप करना पड़ेगा। और अगर आप रेगुलर वे में उसको करते चल रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसमें।
आ, सर जैसे फसल में खरपतवार पैदा हो जाती है, उसे निकालने का क्या मेथड है?
हाँ, जैविक में खरपतवार का अभी तक तो जो बेस है वो मैनुअली जैसे हाथ से, खुरपे से, दांती से हम निकालते हैं। लेकिन क्या है कि जब waste decomposer का इस्तेमाल किया जाता है तो इसके अंदर केंचुओं की तादाद बढ़ती है, और आप देखेंगे आने वाले एक दो साल के अंदर उसमें जो घास हैं वो अब ऑटोमेटिक कुछ घासें कम होनी शुरू हो जाती हैं जो ज़्यादा नुकसान करती हैं। और उसका भी जैविक में एक और चीज़ है, आप बहुत जल्दी घास ना निकालें। जब घास आपकी आपके पौधे पर असर डालना शुरू कर दे या सात आठ इंच की हो जाए, आप उस घास को निकालिए। निकालने के बाद आप बाहर मत, खेत से मत निकालें, उसको वहीं पर पौधों के आसपास बिछा दीजिए। ये एक बायोमास करके है, इसके एक अलग टॉपिक पर कभी बात चर्चा करेंगे। वो बायोमास का काम करता है। हमें खरपतवारों से डरना नहीं है, हमें सिर्फ यह खरपतवारों की उपज को समझना है, कौन सा पौधा क्यों किसके साथ जम रहा है, ये एक प्रकृति का एक नियम है। हमें उनका वो समझने के लिए एक बहुत लंबी प्रक्रिया है, मैं कभी किसी चर्चा करेंगे इस पर बैठ के। तो अभी जैविक में क्या है कि आप मैनुअल करें और उस घात खर खाद उसको खरपतवार को बाहर ना निकालें खेत से, ठीक है। तो वो वो आप वहीं डालेंगे तो उससे क्या आपकी नमी बनी रहेगी, दूसरी घास भी पैदा नहीं होंगी। तो अभी इसी तरह से आप इसमें काम करें और एक दो साल का उपयोग करने के बाद ऑटोमेटिक आप देखेंगे तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट वो घासें कम होनी शुरू हो जाती हैं।
सर कुछ लोग गोमूत्र और गाय के गोबर वगैरह से भी डिकम्पोजर बनाते हैं, उसमें और आपके बनाए हुए में क्या अंतर है सर?
हाँ, वो भी बहुत अच्छा है। जो लोग गाय के मूत्र का इस्तेमाल करते हैं उसकी भी यही प्रक्रिया है। आप एक गौमूत्र इकट्ठा कर लेते हैं, गौमूत्र इकट्ठा करने के बाद हम उसमें अलग अलग तरीके से, अगर हमें पेस्टिसाइड का यूज़ बनाना है, करना होता है, तो फिर उसके अंदर वही मिर्ची, अदरक, प्याज, लहसुन वो मिला के हम उसको कर लेते हैं। डायरेक्ट भी कर सकते हैं आप, क्योंकि वो पेस्टिसाइड का भी काम करता है, साथ साथ वो Fertilizer का भी काम करता है। लेकिन कई बात ना हमारे भाइयों पे, किसानों पे हर एक जगह गाय भी नहीं है, हैं भी तो एक आध गाय है, तो उतना हो नहीं पाता। तो उसका अगर कोई गाय का से का यूज़ कर रहा है उसके मूत्र का, वो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। उसमें सर्वगुण संपन्न है, उसके अंदर पेस्टिसाइड का काम भी है, फंगिसाइड भी है, और वो आपका Fertilizer भी है, वो सारा काम करता है।
जैसे भी आपको उचित लगता हो जैविक में, आप उसी तरह का वो कार्य कर सकते हैं। उसमें ये ये नहीं है कि वो वो तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है।
सर हम इसमें जैसे नीम, हरी मिर्च, प्याज, कुछ लोग कनेर भी यूज़ करते हैं, आंकड़े के पत्ते भी यूज़ करते हैं, भांग के, ये सारे बीड ही यूज़ क्यों करते हैं, ये जो कि जहरीले होते हैं सर?
ये बात अच्छी पूछी आपने। देखो, प्रकृति ने सारी वनस्पतियां बनाई हैं। जिस वनस्पति को कोई जीव जंतु जानवर नहीं खाता हो, वो सारी की सारी पेस्टिसाइड और फंगिसाइड के रूप में होती हैं।
जी।
आप भांग हो, धतूरा हो, कांग्रेस घास हो, आंकड़ा हो, और बहुत सारी चीज़ें हैं, अलग अलग अकवा हो, बहुत अलग अलग चीज़ें बोला जाता है। कम से कम 200-400 चीज़ें हैं इस तरह की, और भी ज़्यादा हो सकती हैं जो मुझे नहीं जानकारी हो। उन सब का पेस्ट मिला के आ, आप चाहे waste decomposer से, चाहे वो गौमूत्र से, आप उसको उपयोग करते हैं तो वो सब पेस्टिसाइड हैं। वो प्रकृति ने हर पेड़ के साथ दिया है गेंदे को, और उसके लिए गेंदा, जैसे हम लोग गेंदा लगाते हैं खेत में, जो जड़ों में बीमारियां होती हैं रूट वाली, वो उन उनको नष्ट करता है। ऐसी ना जो जो भी जी, सीधी सीधी सी बात है कि जिसको जो कोई जानवर नहीं खाता हो, वो सारे के सारे पेस्टिसाइड फंगिसाइड हैं सारे के सारे। जिसके पास जो हो उसी का वो इस्तेमाल करें। मात्रा की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर हम एक एक दो दो किलो, एक एक दो दो किलो सब चीज़ों में डाल के पाँच छः सात तरह की चीज़ों में उसको मिला लेते हैं या उससे ज़्यादा मिला लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ये थे हमारे साथ सुधीर कुमार तन्हा जी, जिन्होंने हमें waste decomposer और ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड के बारे में जानकारी दी। नमस्कार तन्हा जी।
नमस्कार जी भैया।